नमस्कार, मैं doctor V K Gupta, Silverstreak hospital sector 87 Gurgaon से आज आपके बारे में दिमाग की एक बीमारी के बारे में बात करना चाहता हूँ, जिसको हम लोग CSF rhinorrhea कहते हैं। CSF rhinorrhea में क्या है, नाक से मरीज के पानी निकलने लगता है और जो है मरीज को कई बार पता ही नहीं चल पाता उसको क्या बीमारी है, और इसको लोग जुकाम की तरह से इलाज करते रहते हैं और बहुत सारे मरीजों को इसमें जो है परेशानी का सामना करना पड़ता है। CSF rhinorrhea पहले तो किसे कहते हैं, दिमाग के अंदर एक पानी होता है जिसको सीएसएफ कहते हैं। यदि दिमाग में और नाक की में बीच में हड्डी होती है, उसमें किसी वजह से छेद हो जाए, परफोरेशन हो जाए, तो ये पानी नाक के रास्ते बाहर निकलने लगता है। ये जानलेवा हो सकता है। यदि इसके अंदर दिमाग में infection चला जाए नीचे से ऊपर, तो ये जानलेवा हो सकता है। इसमें आपको मेनिंजाइटिस हो जाएगी और जान में को खतरा बढ़ जाता है। अब CSF rhinorrhea के क्या कारण होते हैं? CSF rhinorrhea का सबसे पहला कारण होता है चोट। यदि आपको चोट लग गई है, नाक और दिमाग की हड्डी जिसे हम क्रिब्रिफॉर्म प्लेट बोलते हैं, यदि वो फ्रैक्चर हो गई है, ड्यूरल टीयर है, तो आपको CSF rhinorrhea हो सकता है। इसके अलावा एक स्पॉन्टेनियस CSF rhinorrhea होता है, उसके अंदर हड्डी कमज़ोर होती है और साथ में जो है जो हमारा ब्रेन का ड्यूरा मैटर होता है वो कमज़ोर हो जाता है, पाउच बना देता है और रप्चर करने के बाद CSF rhinorrhea हो जाता है। CSF rhinorrhea से डरने वाली बात नहीं है, यदि इसका टाइमली डायग्नोसिस बन जाए तो इसका इलाज संभव है। इसकी डायग्नोसिस के लिए हमें एक तो हम नाक से जो पानी निकलता है उसका शुगर टेस्ट कराते हैं, साथ में हम जो है मरीज का सीटी स्कैन एमआरआई कराते हैं एक बार, ताकि हमें ये पता चल जाए एग्जैक्टली कहाँ पे डिफेक्ट है, कहाँ से पानी नीचे निकल रहा है। जब इसका हमें पता चल जाता है तो इसका इलाज करते हैं। इलाज दो तरीके से होता है, एक नाक के रास्ते से होता है दूरबीन द्वारा और एक दिमाग से होता है। यदि हम नाक के रास्ते से करते हैं तो उसके अंदर कोई चीरा नहीं लगाना पड़ता और दिमाग के रास्ते में चीरा लगाना पड़ता है। लेकिन नाक के रास्ते में जब हम रिपेयर करते हैं तो हम सिर्फ एक तरफ से रिपेयर कर सकते हैं, जबकि यदि दिमाग से हम रिपेयर करते हैं तो उसको दोनों तरफ से रिपेयर कर सकते हैं, ड्यूरा मैटर के अंदर से भी। और यदि हम CSF rhinorrhea को ड्यूरा के बाहर से अंदर से रिपेयर करते हैं, उसमें रिकरेंस के चांसेस बहुत कम होते हैं। अब इसमें CSF rhinorrhea से क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया जो है यदि हम ऑपरेशन करते हैं, ऑपरेशन के बाद रिकरेंस हो सकती है, CSF rhinorrhea रिपीट हो सकता है, दोबारा हो सकता है। और दूसरा जो है infection तो एक कॉमन कारण ही है। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा, ये ऐसी बीमारी नहीं है जिससे आप डरें। आप इसको प्रॉपर डॉक्टर को दिखाएं, किसी Neurosurgeon को दिखाएं और इसकी डायग्नोसिस बन जाती है और इसका इलाज कराएं ताकि आपकी फटाफट आप ठीक हो जाएं।
और दिमाग की हमारी कोशिश है, हम दिमाग की बीमारियों के बारे में कोई ना एक टॉपिक पे आपसे डिस्कस करते रहें ताकि उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट हो सके। SilverStreak hospital गुड़गांव में सेक्टर 87 एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है जो सारी तरह की सुविधाएं मरीजों को प्रदान कर रहा है।